सब्सक्राइब करें Min's Recipes चैनल को और बेल बटन को प्रेस करें लेटेस्ट रेसिपीज वीडियो देखने के लिए।
Hello friends, welcome to Min's recipes. मैं हूं मीनाक्षी और आज हम बनाएंगे microwave में इडली, जो कि बहुत ही जल्दी और बहुत ही सॉफ्ट बनके तैयार होता है। तो यहाँ पे मैंने इडली मोल्ड लिया है। ये हमें microwave के साथ ही मिलता है। इसे आप अच्छे से घी या तेल से ग्रीस कर लें। अब इस बर्तन में डालेंगे हम आधा कप से भी कम पानी और इडली बैटर को चलाते हुए हम इडली मोल्ड में बैटर को डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके। अगर आपको इडली या डोसा बैटर की रेसिपी चाहिए तो ये मेरे चैनल पे अवेलेबल है, मैं लिंक में दे दूंगी। इस तरह से आप दोनों मोल्ड को अच्छे से बैटर से भर दें। अब इसके लिड को हम बंद करेंगे। और अब ये जाएगा microwave में। तो इसे microwave में आप रखें इस तरह से। और इसे मैंने यहाँ पे तीन मिनट के लिए हाई टेम्परेचर पे सेट किया है। अगर आपको लो टेम्परेचर पे करना है तो चार से पाँच मिनट दीजिए, नहीं तो ये तीन मिनट में बन के तैयार हो जाता है। तो ये बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत जल्दी में है आप, तो इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छा बनता है। अब इसे निकाल लें microwave से। और थोड़ा ठंडा हो जाए तो हम इसे खोलेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना बढ़िया इडली बनके तैयार हुआ है। इसे थोड़ी देर आप छोड़ दें, इसी तरह से ठंडा होने दें। इसके बाद हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे इडली बनके तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी इडली बनती है microwave में और ये बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही स्पॉन्जी बना है। तो इस तरह से आप भी अपने microwave में तीन मिनट में इडली बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें। Thank you for watching.